तो जब भी आप फर्स टाइम रियक्ट प्रोजेक्ट क्रियाट करेंगे तो उस टाइम आपको सिक्स फाइल्स वहां पर ज़रूर नजर आएंगी और मतलब आपको आपके प्रोजेक्ट में चाहिए चाहिए फाइल्स ठीक है यह रही हो फाइल्स और मैं इसमें शौर्ट पारे में बट अभी एक आईडिया मतलब हाई-लेवल आईडिया कि यह फाइल्स करती कहा है जल्लो तो पहली है हमारे इंडेक्स.html फाइल्स इंडेक्स.html फाइल्स क्या है यह सिंगल पेज ऑफ ता रियक्ट एप्लिकेशन है जो हम बोलते है ना रियक्ट सिंगल पेज ह यह इंडेक्स.html होता है ठीक है html फाइल्स होती है उसके बाद आप अपने प्रोजेक्ट में कंपोनेंट्स क्रियेट करते हो तो उसके लिए आप कंपोनेंट्स फोल्डर क्रियेट कर सकते हो इंसाइड द सोर्स फोल्डर और यहां पे आप अपने कंपोनेंट्स डाल सक अब उसके बाद हमारी होती है app.js file और यह हमारा main component होता है, इसको main component कहलो या root component भी कहलो, जिसमें आपके बाकी के सारे components, आपके custom component जितने भी होते हैं, आप इस main component के अंदर place करते हो, उसके बाद जो app.js file है, वो एक optional file है, test case लिखने के लिए, unit test case लिखने के लिए, फिर है index.css file, यह एक global css file होती है, जो कि आपका style sheet main, तो जितने भी आपके component में जो styles हैं, वो आप index.css में लिख सकते हो, बट आप separate भी बनाते हैं, यह global है, बट आप separate css अगर आपका बड़ा project है, तो उसमें obviously आप separate हर component की एक css file अलग से बना लोगे, उसके बाद है हमारी index.js file, यह है हमारा entry point for javascript code, तो इस file के बगएर javascript, मतलब आपकी file जो interactive बनती है, जो javascript है, वो यही file है, इसका काम क्या होता है, यह render करती है app file, जो app file है, उसको into the dome element, कहने का मतलब क्या है, कि जो आपकी html file में, तो html content था, index.html में, तो उसके अंदर जो content जाता है, आपके सारे components का app component और जितने भी components है, वो index.js file के through ही जाता है, और इसको मैं later detail में describe करूँगा, ठीक है, तो यहाँ पे एक मैंने short summary दे दी है, सारी की सारी files की, ताकि revision करने में और बहुत आसानी रहे, यह चीज में आप यह explain कर चुका हूँ just आपको, but return में चाहिए होता है, क्योंकि revision में हम बार-बार सुनते नहीं रहेंगे, जो मैं कह रहा हूँ, वो बहुत time ticking हो जाता है, just एक नजर डाली और काम हो गया.